हाई मेरा नाम है मुबारत और आज बात एक चेस खिलाड़ी थी सोम्या स्वामिनातर इंडियन चेस का भारत के लिए कई चैंपियंशिप जीतने वाली शत्रंज खिलाड़ी जो की महिला ग्रैंड मास्टर का टाइटल भी होल्ड करती थी सोम्या को जुलाई के एंथ में एक चैंपियंशिप में इस साले ने इरान जाना था उन्होंने मना कर दिया है अपना नाम वापस ले दिया है वजय पहनावी की आजादी से जूनी है, सौम्या इरान में जाकर हिजाब नहीं पहनना चाहती, इरानी कानून के मताबिक वहाँ पर हर महिला का हिजाब पहनना कमपल सरी है, सौम्या नहीं चाहती कि उनकी कपड़े पहनने की बुनियादी आजादी पर कोई हर्फ आए, अप कि मैं नहीं चांथी कि मुझे हिजाब या बुर्का पहनने पर मजबूर किया जाए सब के लिए हिजाब की पाबंदी वाला इरानी कानून मुझे मेरे बुनियादी मानुवा अधिकारों का सीधा हनन लगता है आगे उन्होंने ये भी कहा कि ऐसी प्रतियोगिताय आयोजित क खिलाडियों के अधिकारों का ध्यान न रखा जाना निराशाजनक है ये मैं समझ सकती हूं कि आयोजग हमसे अपनी नैशनल टीम की ड्रेस या फॉमल कपड़े पहनने की उमीद करें लेकिन धार्मिक ड्रेस पोड की यकीनन स्पोर्स में कोई जगा नहीं है सौम्या की बा दूसरे मुलकों की महिलाओं पर भी ये लगू करवाने की कोशिश हद दर्जे की मूर्खता है कोई क्यों आपके धर्मिक लाइन को फॉलो करे भई अगर आपको इतनी ही दिक्कत है तो खेलिए ही मत ना ही अपने या कोई आयोजन करवाईए ना कोई आएगा ना आपका ध संगर्ष किया है पिशली दूनों एक गुरिला प्रोटेस भी खूब चला था इसमें महिलाए पब्लिक पेस पर अपना हिजाब उतारती और उसे जंडा बना कर फैराती ये उनका तरीका था ये बताने का कि कैसे वो इस कंपल्सरी हिजाब वाले कानून को अपने अधिकार स्वामिनातर ने अपना नाम वापस लेकर बिलकुल ठीक किया है कोई मुल्क अपनी जंता के साथ कैसे पेश आता है इसके लिए उसके पास कमजोर ही सही लेकिन तर्क हो सकते हैं लेकिन बाकी दोश्यों को खिलाडी क्या पहनेंगे इसे तय करने का उसे कोई हप नहीं उमी धर्म जब तक निजी है तभी तक ठीक है इसका सारवजनिक प्रदर्शन समस्या ही खड़ी करता है